असलाम आलेकुम उमीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे हमारी आज की वीडियो है कि आपने सिस लॉग इन से अपना फीस वाउचर प्रिंट कैसे करना है बहुत से स्टूडेंट्स को यह इशू आ रहा था तो चले स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मे इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूगा अब वहां से भी ड्रेक्ट की पेज ओपन कर सकते हैं यहां पर आपने अपना रिजिस्ट्रेशन नंबर और पासफ़र्ड इंटर करना है जैसे ही आप लोगिन हो जाएंगे आपके राइट साइड पर ऊपर की तुरा फी लिखाबार होगा अब पर होगा फी लिखाबार होगा फीस ओस्टल एंट जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, दोनों में से किसी पर भी आप कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको आपका total fees से related data शो हो जाएगा, क्योंकि आपने इस semester की fees प्रिंट निकल वानी है, तो आपने fee bill पर क्लिक करना है, fee bill पर क्लिक करेंगे, तो साथ ही एक new page open हो जाएगा, अगर आपका new page open नहीं होता, तो आपने इस जगां पर देखना है, यहाँ पर एक notification शो हो रहा होगा, आप जब उस पर क्लिक करेंगे, तो वहाँ पर एक allow की option होगी, आपने allow पर क्लिक करके ok कर देना है, इसके बाद आप आपने दुबारा fee bill पर क्लिक करना है, तो आपका यह new page open हो जाएगा, यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा, कि आपको fees concession कितनी होई है, उसके बाद आपकी enrollment fees कितनी है, यह सारा को शो हो रहा होगा, इसके बाद आपके यहाँ पर तीन option है, आपकी full installment, first installment और go back, तो आपने अगर तो full fees जमक रहानी है, तो आपने full fees पर क्लिक कर देना है, first installment जमक रहानी है, तो first installment पर क्लिक कर देना है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक new page open होगा, यहाँ पर भी आपके पास तीन options होगी, print, go back, recalculate, अगर यहाँ पर आपकी tuition fees show हो रही है, then तो ok है, अगर tuition fees show न इसके बाद आपने एक और चीज़ confirm कर लेनी है, कि आपकी ने जो enrollment किया है, वो creditors exact show कर रहा है, कोई difference तो नहीं आ रहा है, इसके बाद आपने print पर क्लिक कर देना है, जैसे ही आप print पर क्लिक करेंगे, आपका print fees voucher show हो जाएगा, University of Lahore की तरफ से कालिये notification जारी किया गया, इसके मताबक आपकी last date, first installment fees ने मदराने की चार मही है, और second installment की last date, साथ जलाई होगी, इसके इलावा अगर आपको कोई भी क्यूरी आ रही है, या फिर आपका इस method के through print नहीं निकर रहा है, आपने सारी try करके देख लिए है, तो आपने यह क्या करना है, कि यह जो email address यह गया है, इस पर अपनी क्यूरी email कर देनी है, best method यह है कि आप mail करें, अगर still आप WhatsApp पे भी contact कर सकते हैं, इसी तरह University of Lahore, main campus के जो students हैं, उनके लिए email address तोरा different है, यह भी description में given होगा, follow इस email address पे अपनी क्यूरी email कर सकते हैं, उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, शुक्रिया, अल्लाहाफेज,